नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब Video क्लास में, जिसमें आज हम लोग बिहार बोर्ड वर्ग अष्टम से संस्कृत विषय अंतर्गत अमृता पुस्तक से सप्तमा पाठ Prachina vishwavidyalaya का अध्ययन करेंगे। इससे पहले के सभी पाठों को मैं इसी तरह Video के माध्यम से आपको पढ़ा चुका हूं, जो आपको मेरे channel के बिहार बोर्ड वर्ग अष्टम संस्कृत वाले playlist में मिल जाएगा, उन्हें भी एक बार अवश्य देखें। तथा उस playlist में आपको संस्कृत के अलावा english, मैथ इत्यादि के और भी बहुत सारे Video मिल जाएंगे, उन्हें भी एक बार अवश्य देखें। अब ज्यादा समय नहीं लेते हुए सप्तमा पाठ Prachina vishwavidyalaya का अध्ययन प्रारंभ करते हैं, जिसमें अव्यय का प्रयोग किया गया है। अब यहाँ पर योग्यता विस्तार के लिए कुछ बातें हिंदी में लिखकर बताया गया है, जिसमें लिखा है, प्राचीन भारत में विभिन्न विद्याओं के अध्ययन अध्यापन के लिए विश्वविद्यालयों की संकल्पना हो चुकी थी। राजाओं ने अपने ग्रामों की आमदनी इन विश्वविद्यालयों के संचालन के लिए दान पात्र द्वारा निर्धारित कर दी थी। जिस समय यहाँ के प्रसिद्ध विश्वविद्यालय अपने स्वर्ण युग में थे, विदेशों में एकाध स्थान पर ही ऐसे व्यवस्थित शिक्षालय थे। तक्षशिला, नालंदा एवं विक्रमशिला ये तीन विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में अनेक शास्त्रों के अध्ययन के लिए विदेशी छात्रों एवं विद्वानों को भी आकृष्ट करते थे। प्रस्तुत पाठ में इनका संक्षिप्त परिचय दिया गया है। यहाँ आप इस पिक्चर के माध्यम से देख सकते हैं कि इन विश्वविद्यालयों की एक खंडहर आज भी अपनी प्राचीनता और भव्यता के गाथाएं सुना रही है कि उस जमाने में कितना भव्य और महत्वपूर्ण हुआ करता था। तो बच्चों, अब आगे हम लोग इस पाठ को खूब अच्छे से हिंदी अनुवाद करते हुए पढ़ेंगे तथा इसके अर्थों को समझेंगे तथा पाठ अध्ययन के पश्चात हम लोग इस पाठ के सभी अभ्यास प्रश्नों को भी हल करेंगे। सो आप इस Video में मेरे साथ अंत तक बने रहें। तो चलिए पाठ को आगे पढ़ते हैं, जहां यह बताया गया है कि विश्वविद्यालय किसे कहते हैं तथा इसकी क्या क्या खूबियां हैं तथा इसमें किस प्रकार से नामांकन होता है। यहाँ इस पहले पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा, जिसमें लिखा है, बहुनांग शास्त्राणां ज्ञान विषयाणां च यत्र शिक्षा दीयते तस्यैव अभिधानं विश्वविद्यालय इति। अनेक शास्त्रों का और ज्ञान विषयों का जहां शिक्षा दी जाती है उसी का नाम विश्वविद्यालय है। तत्र सुयोग्या अध्यापका निष्पक्ष भावेन छात्रान् पाठयन्ति। वहां सुयोग्य शिक्षक लोग निष्पक्ष भाव से छात्रों को पढ़ाते हैं। छात्राश्च परीक्षानंतरमेव तत्र प्रवेशं लभन्ते। छात्र प्रवेश परीक्षा के बाद ही वहां प्रवेश पाते हैं। विश्वविद्यालयाः ज्ञान केंद्राणि भवन्ति। विश्वविद्यालय ज्ञान के केंद्र होते हैं। ज्ञानस्य विकासो अपि तत्र निरंतरं जायते। ज्ञान का विकास भी वहां हमेशा होता है। अब यहाँ इस दूसरे पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा, जहां भारत के उन प्राचीन विश्वविद्यालयों के बारे में बताया जा रहा है जिनकी ख्याति उस जमाने में भी देश विदेशों में हुआ करता था। वो विश्वविद्यालय तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला विश्वविद्यालय थे, जिनके टक्कर का विश्वविद्यालय पूरे विश्व में नहीं था। तो यहाँ पर लिखा है, प्राचीने भारते तक्षशिलायां प्रसिद्ध विश्वविद्यालय षष्ठ शतके ईस्वी पूर्व में अवर्तत। प्राचीन भारत में तक्षशिला में प्रसिद्ध विश्वविद्यालय 600 ईस्वी पूर्व ही स्थापित हुआ था। बौद्ध साहित्य तक्षशिलाया भूयो भूयः उल्लेखो वर्तते। बौद्ध साहित्य में तक्षशिला का बार बार उल्लेख है। अयं विश्वविद्यालय गांधार देशे आसीत्। यह विश्वविद्यालय गंधार देश में था। तस्य देशस्य तक्षशिलायां राजधानी बभूव। उस देश का तक्षशिला में राजधानी था। साम्प्रति तक्षशिलाया भग्नावशेषाः पाकिस्तान देशे रावलपिंडी समीपे सन्ति। आजकल तक्षशिला का भग्नावशेष यानी खंडहर पाकिस्तान देश के रावलपिंडी के समीप है।
अत्र धनुर्विद्यस्य आयुर्विद्यस्य तथा अन्यासं विद्यानापि शिक्षणम् आसीत्। यहाँ धनुष विद्या, आयुर्वेद विद्या तथा अन्य विद्याओं का शिक्षण दिया जाता था। अत्र बुद्धकालिक वैद्य जीविकः वैयाकरणः पाणिनि, मौर्य साम्राज्यस्य संस्थापकः चंद्रगुप्त, कूटनीतिज्ञ चाणक्य इत्यादि प्रसिद्धा छात्रा अधीतवन्तः। यहाँ बुद्धकालीन वैद्य जीवक, व्याकरण पाणिनि, मौर्य राजवंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, कूटनीतिज्ञ चाणक्य इत्यादि प्रसिद्ध छात्र अध्ययन किए थे। प्राचीन काल में भारत देश के प्राचीन गौरव विश्वविद्यालय तक्षशिला के वर्णन के बाद अब आगे आता है हमारा नालंदा विश्वविद्यालय, जो उस समय बिहार राज्य में हुआ करता था, बिहार प्रांत में हुआ करता था। ये पिक्चर आप देख रहे हैं, यह पिक्चर जो है नालंदा विश्वविद्यालय के खंडहरों का है। अब आगे अगले पैराग्राफ में हम लोग नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में पढ़ेंगे। अब यहाँ पर इस तीसरे पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा, जहाँ नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में बताया गया है। लिखा है नालंदा विश्वविद्यालय बिहारे एव अस्ति। नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में ही था। अस्य भग्नावशेष विशाल क्षेत्र अवस्थिता सन्ति। इसके भग्नावशेष यानी खंडहर बहुत बड़े भूभाग में अवस्थित हैं। कुमार गुप्तेन पंचशतके ख्रीष्टाब्दे अस्य स्थापना कृत। कुमार गुप्त के द्वारा पांचवी शताब्दी में इसकी स्थापना की गई थी। प्रायः सप्तशतानि वर्षाणि अस्य अवस्थित, लगभग 700 वर्षों तक यह कायम रहा। बर्बराणाम आक्रमणेन अस्य विध्वंसो जातः। क्रूर आक्रमणकारियों के आक्रमण से इसका नाश किया गया। कहा सुना जाता है कि नालंदा विश्वविद्यालय में बख्तियार खिलजी ने आग लगवाया था, शायद उसी ने उसका विध्वंस करवाया था। अत्रानेके चीनी यात्रिका बहुनी वर्षाणि अधीतवन्तः। यहाँ अनेक चीनी यात्री बहुत वर्षों तक अध्ययन किए थे। तेषु ह्वेनसांग प्रधान, उनमें से ह्वेनसांग प्रधान हैं। ते विश्वविद्यालयस्य विस्तृतं विवरणं दत्तम्। उनके द्वारा विश्वविद्यालय का विस्तृत पूर्वक विवरण दिया गया है। अत्र दस सहस्त्राणि छात्रा एक सहस्त्रमाध्यापका निवसन्ति स्म। यहाँ दस हजार छात्र और एक हजार अध्यापक रहते थे। यद्यपि बौद्ध धर्मे अस्य अभिनिवेशः अस्ति, जबकि बौद्ध धर्म में इसका लगाव था, किंतु बहुनां शास्त्राणामपि वर्णनं स करोति, किंतु बहुत शास्त्रों का वर्णन यहाँ किया गया था। तानि अत्र पठ्यन्ते स्म, जो जिसको यहाँ पढ़ाया जाता था। अस्य विश्वविद्यालयस्य यत्र महान्तः पुस्तकालय सप्तसु तलेषु अधितवन्तः। इस विश्वविद्यालय की तीन बहुत बड़ा पुस्तकालय सात मंजिल पर मौजूद था।
भग्नावशेषान विश्वविद्यालय से विशालात ज्ञाते। खंडहर से विश्वविद्यालय की विशालता का पता चलता है। अब यहाँ इस अगले पैराग्राफ पर, चौथे पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा, जिसमें बिहार राज्य के एक और गौरव विश्वविद्यालय के बारे में लिखा हुआ है, जिसका नाम विक्रमशिला विश्वविद्यालय था, जो तक्षशिला और नालंदा विश्वविद्यालय के ही तरह प्रसिद्ध था। जहां इस चौथे पैराग्राफ में लिखा है, बिहार राज्य एक पालवंशीय राज्ञ धर्मपालेन अष्टम शतके संस्थापित विक्रमशिला विश्वविद्यालय अपि अनेक शास्त्राणां शिक्षणाय प्रसिद्ध आसीत्। बिहार राज्य में ही पालवंशीय राजा धर्मपाल के द्वारा स्थापित विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी अनेक शास्त्रों के शिक्षण के लिए प्रसिद्ध था। अत्रापि नालंदायामिव चीन तिब्बत आदि देशभ्यः आगता छात्रा अधीयते स्म। यहाँ भी नालंदा की तरह ही चीन तिब्बत आदि देशों से आकर छात्र अध्ययन करते थे। केचन अध्यापका अपि उभाभ्यं विद्यापीठाभ्यां तिब्बते चीने वा निमंत्रिता गच्छन्ति स्म। कुछ अध्यापक भी दोनों विद्यापीठों से यानी विश्वविद्यालयों से तिब्बत और चीन के लिए निमंत्रित होकर गए थे। अस्यापि विक्रमशिला विश्वविद्यालयस्य विनाशा नालंदाया सार्धं बर्बरैः कृता धनलुष्ठनाशाया। इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय का भी विनाश नालंदा के साथ आक्रमणकारियों के द्वारा धन लूटने की आशा से कर दिया गया। उभय विश्वविद्यालय बिहारस्य गौरवभूतौ अस्म। दोनों विश्वविद्यालय बिहार के गौरव थे। तो बच्चों, इस प्रकार से हम लोगों ने इस सप्तमा पाठ Prachina vishwavidyalaya को पढ़ा था। इस पाठ के अध्ययन से हमने यह जाना कि बहुत पुराने जमाने से ही हमारा भारतवर्ष, खास करके हमारा बिहार राज्य शिक्षा शिक्षण का बहुत ही बड़ा स्थल रहा है। पुराने जमाने के भारतवर्ष में तक्षशिला, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय जैसे हुआ करते थे, जहाँ देश विदेश के बड़े बड़े विद्वान पढ़ने आया करते थे और पढ़ते थे। वैसे महान गौरव देश क्या है हम, हमारा भारत देश और हमारा बिहार। तो बच्चों, अब आगे हम लोग इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे, परंतु उससे पहले आपसे एक अनुरोध है कि अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे channel को सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर अवश्य सेलेक्ट करके तथा Video को लाइक, शेयर और कमेंट भी अवश्य करें। तो चलिए अब अभ्यास प्रश्नों की तरफ चलते हैं। पेज संख्या उनासी से लेकर पेज संख्या चौरासी तक शब्दार्थ, संधि विच्छेद और प्रकृति प्रत्यय विभाग है जो बना बनाया है, आप उन्हें अवश्य एक बार लिख लीजिएगा। उसके बाद जो है चौरासी पेज से आपका प्रश्न उत्तर प्रारंभ होता है। अब यहाँ पर पेज चौरासी से हमारा अभ्यास प्रश्न प्रारंभ होता है, जिसमें मौखिका से प्रारंभ होता है। प्रथम प्रश्न है अधोलिखितानां पदानां उच्चारणं कुरुत, यानी यहाँ पर जो लिखे हुए शब्द हैं इनका उच्चारण करना है, पढ़ के उच्चारित करना है। जैसे लिखा है शास्त्राणां तस्यैव निष्पक्ष भावेन परीक्षानन्तरमेव दस सहस्त्राणि भग्नावशेषेण धन लुष्ठनाशाये गौरव भूतौ। उसके बाद दूसरा नंबर प्रश्न है, इसमें लिखा है अधोलिखितानां पदानां अर्थं वदत, यानी यहाँ पर जो भी शब्द लिखे गए हैं उनका अर्थ बताना है। जैसे इति का अर्थ होता है ऐसा, उसके बाद यत्र मतलब होता है यहाँ, जायते मतलब होता है होता है, भूयो भूयः मतलब बार बार, अधितवंतः मतलब होता है अध्ययन करते रहे, भग्नावशेषा का मतलब होता है खंडहरों, पंचशतके का मतलब होता है पांचवी सदी में, खिष्टावदे का मतलब होता है ईस्वी सन में, बर्बरय का मतलब होता है क्रूरों के द्वारा, उभव का मतलब होता है दोनों। अब यहाँ पर इस अगले पृष्ठ से हमारा अभ्यास प्रश्न लिखिता से प्रारंभ होता है। यहाँ पर जो भी उत्तर देना है वह लिखित में देना है। जहाँ तीन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखितानां प्रश्नानां उत्तरम एकेन पदेन लिखत, यानी यहाँ पर जो भी प्रश्न लिखा गया है इसका उत्तर एक शब्द में देना है। जिसमें कौन नंबर प्रश्न है, तक्षशिला विश्वविद्यालय कस्मिन् देशे आसीत्, तक्षशिला विश्वविद्यालय किस देश में था? तो इसका उत्तर होगा गंधार देशे। ख नंबर प्रश्न है, सांप्रति तक्षशिला या भग्नावशेषा कुत्र सन्ति, इस समय वर्तमान समय में तक्षशिला का खंडहर कहाँ पर है? तो इसका उत्तर होगा रावलपिंडी। उसके बाद ग नंबर प्रश्न है, मौर्य राज्यस्य संस्थापक कः आसीत्, यानी मौर्य राज्य का संस्थापक कौन था? तो इसका आंसर होगा चंद्रगुप्त। उसके बाद घ नंबर प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय से भग्नावशेषः कुत्र सन्ति, नालंदा विश्वविद्यालय का खंडहर कहाँ पर है? तो इसका आंसर होगा नालंदायाम। उसके बाद अंगा है, केन आक्रमणेन नालंदा विश्वविद्यालयस्य विध्वंसो जाता, किसके आक्रमण में नालंदा विश्वविद्यालय का विध्वंस हुआ? तो इसका आंसर होगा वरवरा, यानी क्रूरों के आक्रमण में। अब यहाँ पर चौथा नंबर प्रश्न है, जिसमें कह रहा है कोष्ठकात शब्दं चित्वा रिक्त स्थानानं पूरयत, यानी यहाँ पर जो कोष्ठ में शब्द दिए गए हैं इसको चुन, इसमें से सही शब्द को चुनकर खाली जगह को भरना है। इसमें कौन नंबर प्रश्न है, षष्ठ शतके ईस्वी पूर्वे डैश विश्वविद्यालय आवर्तत, यानी 600 ईसा पूर्व से ही डैश विश्वविद्यालय स्थापित हुआ है। तो कौन है? तक्षशिला विश्वविद्यालय यहाँ लिखेंगे। उसके बाद ख नंबर प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय डैश एवं आसीत, नालंदा विश्वविद्यालय डैश में था, तो यहाँ इसका उत्तर होगा विहारे। उसके बाद ग नंबर प्रश्न है, कुमार गुप्त डैश विश्वविद्यालयस्य संस्थापना कृतवान, यानी कुमार गुप्त डैश विश्वविद्यालय का स्थापना किए थे, तो यहाँ लिखेंगे नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना कुमार गुप्त ने किया था। उसके बाद घ नंबर प्रश्न है, ह्वेनसांग डैश देशस्य आसीत, ह्वेनसांग किस देश का था? तो इसका उत्तर होगा चीन देश का था। उसके बाद अंग में है धर्मपाल डैश वंशीय राजा आसी आसीत। धर्मपाल किस वंश का राजा था? डैश वंश, तो यहाँ लिखेंगे पाल वंश का राजा था। अब आगे यहाँ पर पांचवा नंबर प्रश्न है, कह रहा है निम्नलिखितानां शब्दानां प्रयोगेन संस्कृत वाक्यानि रचत। यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं आपको पांच शब्द, इनका प्रयोग करके वाक्य की रचना कीजिए। तो उन पांचों शब्दों का प्रयोग करके वाक्य का रचना किया गया है, जिसमें पहला शब्द था अभिधानम, तो इसका वाक्य होगा बिहारे पुरा नालंदा विश्वविद्यालय अभिधानम शिक्षा केंद्रम आसीत। उसके बाद दूसरा शब्द है तक्षशिला, तो लिखेंगे तक्षशिला विश्वविद्यालय गांधार देशे आसीत। उसके बाद तीसरा है चंद्रगुप्त, तो इसका अनुवाद होगा चंद्रगुप्त मौर्य वंशस्य संस्थापका आसीत। उसके बाद चौथा है ह्वेनसांग, तो लिखेंगे ह्वेनसांग चीन देशस्य आसीत। उसके बाद पांचवा शब्द है अध्यापक, तो इसका अनुवाद होगा अध्यापक छात्रान पाठ्यति। अब आगे यहाँ पर छह नंबर प्रश्न है, लिखा है मेलनं कुरुत, यानी इस स्तंभ क वाले को इस स्तंभ एक दो तीन चार पांच वाले, यानी यहाँ क से अंग तक पांच प्रश्न है और एक पांच ऑप्शन है, इनमें इसको मिलाना है। जैसे क में लिखा है नालंदा विश्वविद्यालय, तो यह कहाँ है? बिहारे। उसके बाद ह्वेनसांग, ह्वेनसांग कहाँ का था? तो चीनी यात्री का। उसके बाद चंद्रगुप्त, तो चंद्रगुप्त होगा मौर्य वंश। उसके बाद तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ था? गंधार देशे। उसके बाद धर्मपाल, तो पाल वंश का था धर्मपाल। अब यहाँ पर इस सातवां नंबर प्रश्न है जिसमें लिखा है रिक्त स्थानानि पूरयत, क्या एक वचन द्विवचन बहुवचन में इसको लिखना है वचन के रूप में। यहाँ पर आपको पांच प्रश्न है, इस पांचों का हम लोग वचन रूप लिखते हैं। एक वचन में दिया हुआ है, द्विवचन और बहुवचन लिखते हैं। क का एक वचन है पाठ्यति, द्विवचन होगा पाठ्यत, बहुवचन होगा पाठ्यन्ति। ख में है लभते, इसका एक वचन, द्विवचन होगा लभेत, उसके बाद बहुवचन होगा लभन्ते। ग का एक वचन है वर्तते, द्विवचन है वर्तते, तीन बहुवचन होगा वर्तन्ते। उसके बाद घ का एक वचन है आसीत, इसका द्विवचन होगा अस्ताम, उसके बाद बहुवचन होगा आसन। उसके बाद अंग में है अस्ति एक वचन में, द्विवचन में होगा अस्त, उसके बाद बहुवचन में होगा संति। इस आठवें नंबर प्रश्न में लिखा है अधोलिखितानां शब्दानां संधि संधि विच्छेदं वाक्रुत, यानी यहाँ पर क से लेकर ज तक शब्द दिए गए हैं, इसमें कुछ शब्द का संधि करना है और कुछ का संधि विच्छेद करना है, तो इसका हम लोग संधि और संधि विच्छेद दोनों करते हैं। क में है इत्यादय इति जोड़ आदय। ख में है अस्या जोड़ अपि, इसका होगा अस्यापि। उसके बाद ग में है शब्द छात्राश्च, इसका संधि विच्छेद होगा छात्रा जोड़ च। उसके बाद घ में है संधि विच्छेद शब्द तस्य जोड़ एव, इसका संधि होगा तस्यैव। उसके बाद अंग में है विच्छेदित शब्द अत्र जोड़ अनेक, इसका संधि होगा अत्रानेके। उसके बाद च में है यदि जोड़ अपि, इसका संधि होगा यद्यपि। उसके बाद छ में है शब्द विकासो अपि, इसका विच्छेदित शब्द होगा विकास जोड़ अपि। उसके बाद ज में है अत्रापि, इसका विच्छेदित शब्द होगा अत्र जोड़ पी। अब आगे यहाँ पर नौ नंबर प्रश्न में लिखा है प्रकृति प्रत्यय विभागं कुरुत। यहाँ पर छह शब्द दिए गए हैं, इन छह शब्द का प्रकृति प्रत्यय विभाग करना है, जिसमें यहाँ पर एक नंबर में शब्द है दीयते, इसका प्रकृति प्रत्यय में होगा दा जोड़ यक लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में है। दूसरा है जायते, इसका होगा जन लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में, ये भी है। उसके बाद तीसरा है लभंते, इसका होगा लभ जोड़ लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन। इसके बाद है चौथा नंबर आसीत, इसका होगा अस जोड़ लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। उसके बाद पांचवा है करोति, इसका होगा क्री जोड़ लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। उसके बाद छह नंबर में है कृता, इसका होगा क्री जोड़ कत, पुल्लिंग में है एक वचन में है। अब आगे दसवां नंबर प्रश्न है, कह रहा है सत्यम अथवा असत्यम लिखत। यहाँ पर जो शब्द लिखा गया है, वाक्य जो है, इसका यह सत्य है कि असत्य है, यह लिखना है। यथा यानी जैसे विश्वविद्यालय ज्ञान केंद्राणि भवन्ति, यानी विश्वविद्यालय ज्ञान का केंद्र होता है, सत्य बात है। यहाँ पर अब आगे यहाँ से प्रश्न प्रारंभ होता है। क में है तक्षशिला विश्वविद्यालय गंधार देशे आसीत, यह भी सत्य है, सत्यम लिखेंगे। उसके बाद ख नंबर में है मौर्य राजस्य संस्थापक धर्मपाल आसीत, मौर्य राज्य के संस्थापक धन धर्मपाल थे, नहीं, यह असत्यम होगा। उसके बाद ग नंबर में है नालंदा विश्वविद्यालय पाकिस्तान देशे आसीत, नालंदा विश्वविद्यालय पाकिस्तान देश में है, नहीं, यह भी असत्य है। नालंदा विश्वविद्यालय जो है वह तो बिहार में है। उसके बाद घ नंबर में प्रश्न है, कह रहा है विक्रमशिला विश्वविद्यालय धर्मपालेन संस्थापित, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का स्थापना धर्मपाल ने किया था, हाँ यह सत्य बात है, सत्यम लिखेंगे। उसके बाद अंगा नंबर प्रश्न है, लिख रहा है नालंदा विश्वविद्यालय से वरवरानाम आक्रमणेन विध्वंसो जाता, यानी नालंदा विश्वविद्यालय का विध्वंस जो है क्रूरों यानी आक्रमणकारियों के द्वारा हुआ, यह भी सत्य है। लिखेंगे सत्यम, हाँ आक्रमणकारी ने ही उसका विध्वंस किया था। अब आगे आपका प्रश्न है ग्यारह नंबर, इसमें कह रहा है कि उदाहरणानुसार विभक्ति वचन निर्णय कुरुत। यहाँ जो है जैसे लिखा है यथा गृहेषु, यह किस विभक्ति में है? सप्तमी विभक्ति में है, एक वचन में है। तो उसी प्रकार यहाँ पर क से लेकर ज तक जो प्रश्न है, शब्द हैं, इनका विभक्ति और वचन लिखते हैं। क नंबर प्रश्न है शास्त्रानाम, यह षष्ठी विभक्ति बहुवचन में है। ख नंबर है छात्रान, द्वितीय विभक्ति बहुवचनम। ग है ज्ञानस्य षष्ठी विभक्ति एक वचन, घ है भारते सप्तमी विभक्ति एक वचनम, अंग है देशस्य षष्ठी विभक्ति एक वचनम, च वर्षानी प्रथमा विभक्ति बहुवचनम। उसके बाद छ है आक्रमणेन तृतीया विभक्ति एक वचनम, उसके बाद बर्बरानाम षष्ठी विभक्ति बहुवचनम यानी क्रूरों के द्वारा। अब यहाँ पर बारहवां नंबर प्रश्न है, कह रहा है हिंदी भाषायाम अनुवादं कुरुत, हिंदी भाषा में इसका अनुवाद करना है। जैसे कौन नंबर में लिखा है तक्षशिला विश्वविद्यालय गंधार देशे आसीत, तो इसका होगा तक्षशिला विश्वविद्यालय गंधार देश में था। उसके बाद ख नंबर है नालंदा विश्वविद्यालय से कुमार गुप्तेन स्थापना कृता, तो इसका होगा नालंदा विश्वविद्यालय का कुमार गुप्त के द्वारा स्थापना किया गया। उसके बाद ग नंबर में होगा अत्र सुयोग्या अध्यापका छात्रानी पाठयन्ति, यहाँ सु-, सुयोग्य अध्यापक लोग छात्रों को पढ़ाते हैं। उसके बाद घ नंबर प्रश्न है तक्षशिला विश्वविद्यालय षष्ठ शतके ईस्वी पूर्व में आवर्तत, तो इसका हिंदी होगा तक्षशिला विश्वविद्यालय छठी शताब्दी ईसा पूर्व में ही स्थापित किया गया। उसके बाद अंग नंबर प्रश्न है धर्मपाल पालवंशीय राजा आसीत, तो इसका होगा धर्मपाल पालवंशीय राजा थे। तो बच्चों इस प्रकार से हम लोगों ने इस सप्तमा पाठ Prachina vishwavidyalaya को खूब अच्छे से हिंदी अनुवाद करते हुए पढ़ाता था, इसके अर्थों को समझाता था, इस पाठ के सभी अभ्यास प्रश्नों को भी हल किया। तो अगर आपको मेरे द्वारा प्रस्तुत या पाठ प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, Video को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें तथा कमेंट के माध्यम से मुझे भी यह बताएं कि आपको मेरे द्वारा प्रस्तुत यह Video कैसी लगती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में। नमस्कार।